नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस वीडियो में। दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है monster job portal training part one और इस वीडियो में दोस्तों हम आपको Monster job portal की training देंगे। दोस्तों, यदि आप एक फ्रेशर कैंडिडेट हैं और आप यदि एक यूएस IT recruiter बनना चाहते हैं या फिर एक IT recruiter बनना चाहते हैं तो आपके पास डिफरेंट डिफरेंट यूएसए या अन्य जो job portal है उनकी आ, आपको एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। तो इस वीडियो में हम आपको Monster जॉब साइट्स की training देंगे। दोस्तों, आप देख पा रहे हैं आ, कि आपको Monster जॉब साइट्स की training कैसे लेना है। सो हमने हमारी क्रिएटिविटी से monster, क्योंकि हमारे पास कोई पेड Monster job site नहीं है या most paid monster job portal नहीं है, तो हमने हमारी क्रिएटिविटी से आ, आप देख पा रहे हैं एक एकदम वैसा ही यूज़र interface बनाया है जैसा कि Monster job site का होता है। तो सबसे पहले तो आपको लॉगिन करना पड़ेगा। जब भी आप किसी Monster job portal को यूज़ करेंगे तो आपको exact same job portal मिलेगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं। सो हमने बिल्कुल सेम यूज़र interface बनाया है Monster job portal का। सो सबसे पहले तो आपको आपका यूज़र नेम डालना है और आपका पासवर्ड डालना है और आपको लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपको सेम interface देखने को मिलेगा जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। दोस्तों, ये monster का interface हमने हमारी क्रिएटिविटी से बनाया है। सो आपको लेफ़्ट साइड में आपको monster का एक लोगो monster लिखा हुआ आपको दिखाई दे रहा होगा। जस्ट उसके पास में एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा पोस्टर जॉब। यहाँ से पे जाके आप किसी भी जॉब को की पोस्टिंग कर सकते हैं। इसके बाद आपको फाइंड कैंडिडेट्स मिलेंगे। फाइंड कैंडिडेट्स के बाद आपको माई जॉब्स मिलेगा। माई जॉब्स के बाद आपको माई कैंडिडेट्स देखने को मिलेंगे। सो आपको माइंड माई कैंडिडेट पे क्लिक करना है और जैसे ही आप माई कैंडिडेट पे क्लिक करेगा करेंगे तो आपको ये वाला interface देखने को मिलेगा। तो आपको जैसे ही माई कैंडिडेट पे आप क्लिक करेंगे तो ये एक बार अपने को देखने को मिलेगी, जैसे कि search resumes, manage candidates, saved searches, save monster. So आपको माई कैंडिडेट पे क्लिक करेंगे तब आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अब हम जो इसका सबसे पहला जो आप ऑप्शन देखने देख पा रहे होंगे सर्च रेज्यूमेस। सो जब भी हम monster पे कोई कैंडिडेट को सर्च करते हैं तो इसी ऑप्शन पे हमको क्लिक करना है सर्च रेज्यूमे। अब दोस्तों माई कैंडिडेट के बाद आपको माई प्रोडक्ट देखने को मिलेगा और माई प्रोडक्ट के जस्ट पास में आपको रिसोर्सेस देखने को मिलेगा। एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा रिसोर्सेस। तो आपको रिसोर्सेस पे क्लिक करना है और जब आप रिसोर्सेस पे क्लिक करेंगे तो आपको ये वाला ऑप्शन या इस आपको ये वाला पेज देखने को मिलेगा जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। आप देख पा रहे हैं दोस्तों, जैसे ही आप रिसोर्सेज पे क्लिक करेंगे आपको कई ऑप्शंस या एक आपको मेन्यू बार दिखाई देगी जिसमें कई ऑप्शंस होंगे, जैसे कि एम्प्लॉयर रिसोर्सेज, रिक्रूटिंग स्ट्रेटजीज और वर्कफोर्स मैनेजमेंट एंड प्लानिंग और स्मॉल बिजनेस हायरिंग और ब्लॉग। सो दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हमने आपको बताया है कि monster job portal पे जैसे ही आप लॉगिन करेंगे या जब भी आप किसी कंपनी को ज्वाइन करेंगे तो आपको वो monster जॉब पोर्टल्स के लॉगिन, यूज़र आईडी और पासवर्ड देंगे और जैसे ही आप उस पर लॉगिन करेंगे तो आपको क्या करना है या आपके पास क्या ऑप्शन होंगे। सो इस इन सारी बातों की training हमने इस वीडियो में आपको दे दी है और नेक्स्ट training में हम आपको कैसे कैंडिडेट को सर्च करेंगे या कैसे monster पे कैंडिडेट को के रेज्यूमेस को सोर्स करना चाहिए या कैसे कैंडिडेट के रेज्यूमे को सर्च करना चाहिए वो बताएंगे। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो please subscribe my channel, like and comment. अभी के लिए बस इतना ही है। Thanks for watching.